नमो नारायण, नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, आज की दाती gurumantra में आपका हृदय से स्वागत है। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, यदि आप अपनी जिंदगी में दूसरों का सम्मान करना सीखना चाहते हो तो उसके लिए सबसे पहले स्वयं का अपना सम्मान करना सीखना पड़ेगा, अपनी श्वासों का सम्मान करना पड़ेगा। जब आप अपनी श्वासों का सम्मान करोगे तो आप अपने जीवन का सम्मान करोगे, और जब आप जीवन का सम्मान करोगे दूसरों के जीवन का सम्मान स्वतः ही हो जाएगा। अपनी श्वासों को समझो, इस संसार का सबसे अनमोल खजाना ये श्वासें है, और मेरे गुरु महाराज जी ने केवल श्वासों का बोध कराया है। ये ज्ञान इस संसार में मैं बांटता हूं। इस ज्ञान को सुन सको 30 सेकंड का, उसके लिए मैं 20 मिनट का राशिफल सुनाता हूं। यदि आप अपने जीवन में श्वासों का भेद जानना चाहते हो, भीतर जाना चाहते हो, भीतर की पगडंडियों का अनुभव करना चाहते हो, सदा मैं आपकी सेवा में रहूंगा। ओम नमो नारायण। आज की दाती gurumantra में बात करते हैं 30 सितंबर 2024 की राशिफल और पंचांग। राशिफल पे आऊं उससे पहले आज का पंचांग। आश्विन मास कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी, विक्रम संवत 2081, आश्विन मास की 15 प्रविष्टि, सप्तम उन्नीस सौ छियालीस आश्विन 8, तद अनुसार सोमवार 30 सितंबर 2024। सुदगान तिथि त्रयोदशी है। तिथि का जो समाप्ति काल है वो शाम सात बजकर छह मिनट, अगली तिथि चतुर्दशी होगी। सुदगान योग शुभ योग है। योग का समाप्ति काल 1 अक्टूबर सुबह एक बजकर अठारह मिनट पर। सुदकालीन करण वणिज करण है। करण का समाप्ति काल शाम सात बजकर छह मिनट, अगला करण वृष्टि होगा। और सूर्यकालीन नक्षत्र मघा नक्षत्र, नक्षत्र स्वामी केतु है। नक्षत्र की समाप्ति सुबह छह बजकर उन्नीस मिनट, अगला नक्षत्र पूर्व फाल्गुनी होगा और नक्षत्र स्वामी शुक्रदेव। केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्र में चंद्रदेव का संचरण, चंद्रदेव सिंह राशि में। 12 राशियों पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, मैं आपके राशिफल की चर्चा करूंगा, लेकिन उससे पहले हर रोज की तरह आज की ग्रह योग आयोग। प्रातःकालीन लगन कन्या लगन है। कन्या राशि में सूर्यदेव, बुधदेव और केतुदेव है। सिंह राशि में चंद्रदेव, मिथुन राशि में मंगलदेव, वृषभ राशि में बृहस्पति देव, तुला राशि में शुक्रदेव, कुंभ राशि में शनिदेव और मीन राशि में राहुदेव। यह है ग्रहों का संचरण और इसी आधार पर मैंने 30 सितंबर 2024 का राशिफल लिखा है। आज का जो अभिजीत मुहूर्त है वो सुबह ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर पैंतीस मिनट तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त का जो समय है वो 48 मिनट का है और ये 48 मिनट आज के दिन कोई भी शुभ कार्य करने के लिए सबसे उत्तम मुहूर्त है। कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य में चिरकाल तक लाभ लेना उसे अभिजीत मुहूर्त में करें और अभिजीत मुहूर्त भगवान श्री हरि को अति प्रिय है। मित्रों साथियों, किसी भी शुभ कार्य को करने के लिए चौगड़ियों का अपना महत्व है। शुभ का चौगड़िया, लाभ का चौगड़िया और अमृत के चौगड़ियों में यदि आप शुभ कार्य संपन्न करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ का चौगड़िया सुबह नौ बजकर बारह मिनट से लेकर सुबह दस बजकर इकतालीस मिनट तक रहेगा। लाभ का चौगड़िया दोपहर तीन बजकर नौ मिनट से लेकर शाम चार बजकर उनचालीस मिनट तक रहेगा और अमृत का चौगड़िया शाम चार बजकर उनचालीस मिनट से लेकर शाम छह बजकर आठ। आज का जो राहु काल है वो प्रातः साढ़े सात से लेकर नौ बजे तक। राहु काल के शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया, ऐसी मेरी सलाह है और मर्जी आपकी है, न मना रहे। यात्रा उत्तर दिशा की ठीक रहेगी और आज के दिन यात्रा पे जाने से पूर्व दर्पण में मुंह देकर कुमकुम का तिलक लगाकर यात्रा पे जाएंगे तो कष्ट कम आएगा, न बनाए। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, समय साधन प्रसृति और काल में बहुत परिवर्तन आया है। इस समय यात्रा के अति आधुनिक साधन है, आप किसी भी दिशा में यात्रा करें, मेरा कोई बंधन आपके ऊपर नहीं। हाँ, जब आप यात्रा के लिए आज घर से बाहर निकले तो पहले सात कदम उत्तर दिशा की ओर जाए, इष्ट देवता, कुल देवता, पितृ देवता का ध्यान करते हुए मंगलमय यात्रा की कामना के साथ राइट टर्न लेके यात्रा पे जाएंगे तो कष्ट कम आएगा, न बनाए। मित्रों, लेकिन मैं आपसे जानकारी देना कि ये जनरल प्रोडक्शन है। आप अपने बारे में कुछ जानना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली को दिखाना चाहते हैं, क्योंकि आपके बारे में सही जानकारी आपकी जन्म कुंडली से मिलेगी। तो मेरा निवेदन है, नीचे नंबर आ रहे हैं, इन नंबरों पर संपर्क करके आप मेरे से संपर्क स्थापित कर सकते हैं। अवश्य मैं आपको सहयोग करूंगा। हाँ, जो फोन उठाएंगे वो आपसे कहेंगे कि गुरु महाराज जी से, daati maharaj से बात करनी है तो आपको गौ सेवा करनी होगी। मित्रों और साथियों, मेरा संपूर्ण जीवन गौ, गौ सेवा के लिए, मेरी गायें सुखी रहे, मैं ये कार्य करता हूं। समयकाल परिस्थितियां हमेशा एक सी नहीं रहती साथियों। मेरी आर्थिक स्थिति इस समय थोड़ी सी कमजोर है और मेरे पास गायें हैं, मेरी गायें सुखी रहे, मैं आप लोगों की सेवा में हूं। तो ये मेरा आदेश भी लोगों को है कि लोगों से कहिएगा गायों की सेवा करें। तो जो लोग आपको फोन पर कहते हैं कि गायों की सेवा करें तो उसको अदरवाइज मत लीजिएगा, ऐसा मेरा ही निर्देश है। लेकिन मैं धन कमाना नहीं चाहता हूं, नहीं मुझे धन चाहिए। वर्तमान परिस्थितियों को देखते हुए मेरी गायें सुखी रहे, मैं आपसे निवेदन कर रहा हूं, बाकी आपकी मर्जी। मेरा एक छोटा सा निवेदन है मित्रों साथियों, आप सभी लोग शनिधाम का जो नंबर है, गौशाला का नंबर है, उस पर आप फोन करते हैं। जो लोग वहां काम करते हैं उनका ऑफिस का अपना एक टाइम है। आपके फोन जो उठाए जाएंगे वो सुबह नौ बजे से लेकर शाम आठ बजे के बीच में उठाए जाएंगे। इसलिए मेरा निवेदन है कि आठ बजे के बाद आप फोन नहीं करें, आपके फोन इस बात की फिर वहां जानकारी आपको कोई नहीं देगा। तो जो भी जो शनिधाम के नीचे नंबर आ रहे हैं गौशाला के, इन नंबरों पर संपर्क जो होगा वो सुबह नौ बजे से लेकर शाम आठ बजे तक की होगा, इस बात का ध्यान रखिएगा।
फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, तीस सितंबर आपका जन्मदिन है, फिर शादी की साल करे तो मेरी ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनिदेव किसी चरणों में मेरी प्रार्थना। तीस सितंबर आपका जन्मदिन या शादी की साल करे तो जो उपाय बताने जा रहा हूं ये साल भर आपको लाभ और सफलता देगा। यदि शादी की साल करे तो पति पत्नी दोनों इस उपाय करें। अगर आपका जन्मदिन है तो इस उपाय को आप स्वयं खुद करें। यदि आपके परिवार में कलह रहता है, धन कमाने के बावजूद भी बरकत नहीं और बचत नहीं रहती है, तो आज आपका जन्मदिन है और आज सर्वप्रथम सुबह ब्रह्म मुहूर्त में नहा धो करके स्वच्छ वस्त्र धारण करें और तुलसी मैया का पंचोपचार पूजन करें, धूप दीप नैवेद्य पुष्प अक्षत अर्पित करें, नारायण के श्री चरणों में 108 मोगरे के पुष्प अर्पित करें। सुधासन पे बैठे तुलसी माला पर ओम नमो भगवती वासुदेवाय नमः इस मंत्र की तीन माला जाप करें। तत्पश्चात पुनः ओम जगत कर्तरे नमः इस मंत्र का जाप करते हुए भगवान श्री हरि विष्णु के चरणों में 108 तुलसी मंजरी अर्पित करें। ध्यान दे, मां श्री लक्ष्मी के चरणों में तुलसी का मंजरी का अर्पण नहीं होता, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। पूजा के बाद किसी गरीब जरूरतमंद महिला को चने की दाल और गुड़ का दान देना उत्तम रहेगा। ये उपाय हर गुरुवार को करे, आज तो करे करे लेकिन हर गुरुवार को करे और साल भर करे, कष्ट और परेशान से छुटकारा मिल जाएगा। नमनन आज की दाती gurumantra में अब मैं बात करूंगा आपके राशिफल की। ये जो राशिफल है वो आपकी चंद्र राशि, आपके नाम राशि पर आधारित है। राशिफल पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए भी है, बुजुर्गों के लिए, बच्चों के लिए। सबसे पहले बात करूंगा मेष राशि। पंचम भाव में चंद्रदेव और पंचम भाव में चंद्रदेव केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्र में संचर करें। गोचर इस बात का संकेत दे रहे कि दैनिक दिनचर्या के प्रति लापरवाही नहीं करें। दैनिक दिनचर्या आपकी ठीक है और सोच सकारात्मक है तो जिस तरह के घर योगायोग है, कामकाज, कारोबार, नौकरी, समाज, परिवार, संतान पक्ष को लेकर उत्तम अवसर और लाभ मिलेगा। मित्रों के सहयोग से कोई महत्वपूर्ण कार्य पूरा होगा। व्यर्थ की भागदौड़ और परेशान से छुटकारा मिलेगा और अपनों का साथ मिलेगा। लेकिन भावनाओं में बहकर निर्णय नहीं लेना है। आप विद्यार्थी हैं, आप युवा है, कैरियर और एजुकेशन के दृष्टि में समय परिश्रम मांग रहा है, संघर्ष मांग रहा है, मेहनत मांग रहा है, थाली में परोस कर नहीं मिलेगा। क्या करें? सांस बनाए रखना बहुत जरूरी, उमंग और उत्साह बनाए रखना बहुत जरूरी। क्या ना करें? ऋण आदि का लेन देन ना करें। शुभ रंग नौ, शुभ रंग आसमानी। भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत है मेष राशि वालों। आज गरीब निर्धन लोगों को सूखा भोजन का दान देंगे तो बड़ा उत्तम रहेगा। दाल चावल सूखा अच्छा रहेगा। नौन बात करते हैं वृषभ राशि। चतुर्थ भाव में चंद्रदेव और चतुर्थ भाव में चंद्रदेव केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्र में संचय करें। सितारों जल प्रतिकूलता, परेशानी और कष्ट का संकेत। गैर कानूनी कार्य से बचना बहुत जरूरी। सरकारी मामलों में लापरवाही नहीं करें और सरकारी अधिकारियों से किसी भी तरह का अनबन नुकसान देगी। मानसिक तनाव है, धन की हानि है, सास और पराक्रम की कमी है, संपत्ति को बेचना और खरीदना दोनों ही नुकसानदायक है। युवा और विद्यार्थियों को सावधानी बरतनी पड़ेगी, स्वभाव में धैर्य रखना पड़ेगा। अधिकारियों से संबंध नहीं बिगाड़ना है और तर्क वितर्क से दूर रहना, अन्यथा परेशानी। क्या करें? आज अपने घरेलू समस्या पर ध्यान दीजिए।
और परिवार में समन्वय बनाने की कोशिश करिए। क्या ना करें, स्थान परिवर्तन ना करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग क्रीम, भाग्य आपके पक्ष में केवल 30 परसेंट लाभ का संकेत वृषभ राशि वालों। आज चावल और दूध की, जो भारतीय नस्ल की गाय है नहीं, देसी गाय का दूध और चावल की खीर बनाई, शक्कर की जगह मिश्री डाली और ये खीर गरीब और जरूरतमंद लोगों को अपने हाथ से बांटिएगा, बड़ा शुभ रहेगा। नंबर नाइन बात करते हैं मिथुन राशि। तीसरे भाव में चंद्रदेव, तीसरे भाव में चंद्रदेव केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्रों में संचरण करें, समय अनुकूल। सब प्रयासों से कारोबारी कार्य में सफलता मिलेगी। व्यर्थ के रोग और ऋण से छुटकारा मिलेगा। परिजनों से मुलाकात में मन प्रफुल्लित और प्रसन्नचित रहेगा। स्वजनों से सुख और सहयोग बढ़ेगा और आर्थिक लाभ की इच्छा पूरी होगी। युवा और विद्यार्थियों को कैरियर और एजुकेशन के क्षेत्र में मन अनुकूल परिणाम प्राप्त होंगे। पारिवारिक सदस्यों का सहयोग अच्छा रहेगा। पैसे टकों की तंगी दूर होगी। मनोअभिलाषाओं की पूर्ति, मनोवांछित कार्य भी बनेंगे। क्या करें? सुनियोजित ढंग से कार्य करें। क्या ना करें, दूसरों के कार्य में दखल अंदाजी नहीं करें। शुभ अंक सात, शुभ रंग हरा। भाग्य आपके पक्ष में पचासी परसेंट लाभ का संकेत है मिथुन राशि वालों। प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान और श्रद्धापूर्वक अपने पूजा स्थान में शुद्ध देसी घी का दीप गणेश गायत्री का श्रद्धानुसार जाप करिएगा, परेशानियां कम होगी। नमन। और बात करते हैं कर्क राशि, लेकिन उससे पहले हर रोज की तरह सुंदर ज्योतिषी सूत्र। बृहस्पति पंचमेश या पंचम भाव और सप्तमाश कुंडली का लग्नेश और पंचमेश बलवान हो तो जातक के जीवन में संतान पिछले जन्मों के नेक कर्मों की वजह से मिलती है और वो माता पिता का ऋण चुकाती है। ऐसी संतान सुख देती है, माता पिता को यश मिलता है, माता पिता को तीर्थों का दर्शन मिलता है। ये संतान उत्तम कोटि की संतान होती है। ध्यान रखिएगा। नमो नारायण, नमो नारायण। आयुर्वेद नुस्खों में पुनः आपका स्वागत है। कार्यशैली और जीवन शैली, इसमें संतुलन नहीं है। भारत एक ऐसा देश था जहां व्यक्ति समय पे सोता था, समय पे उठता था, हर चीज के नियम और सिद्धांत थे। आज जिस तरह का पाश्चात्य हमारे पर हावी हो रहा है, हमारी दैनिक दिनचर्या बहुत बिगड़ गई। अब हम रात में काम करते हैं क्योंकि हमारी आवश्यकता ज्यादा है। अब बड़ी-बड़ी कंपनियां रात में ही काम करवाती है और भारत में ये ट्रेंड शुरू हो गया है। तो जो दैनिक दिनचर्या है, जो जीवन शैली है, बदलने की वजह से आज हर दूसरे आदमी कहेंगे सब शुगर है, डायबिटीज है, रोज इंजेक्शन लगाने पड़ते हैं। लेकिन इससे राहत मिल सकती है यदि आपकी दैनिक दिनचर्या आप ठीक है। सर्वप्रथम तो आप हर रोज चार से पांच किलोमीटर वॉक करिए, हर रोज पंद्रह से बीस मिनट नाड़ी शोधन प्राणायाम करिए और जैतून का तेल, ये ओरिजिनल होना चाहिए, इस बात का ध्यान। पंद्रह दिन जो मैं उपाय बता रहा हूं इसको लगातार पंद्रह दिन, लेकिन फिर कहूंगा कि जैतून का तेल ओरिजिनल होना बहुत जरूरी है, इस बात का ध्यान रखें। जैतून का तेल दो चम्मच सुबह खाली पेट लेना है, सुबह उठते ही खाली पेट, बिस्तर से उठते ही दो चम्मच लेना है और दो चम्मच शाम को लेना है। जब आप ये दो चम्मच जैतून का तेल ले लें तो एक घंटा पहले और एक घंटे बाद कुछ नहीं खाना है। एक बात और मेरी ध्यान रखें, जैतून का तेल जो आप पी रहे हो ना, कुछ दिन इस तेल की सुबह और शाम बॉडी पर मालिश भी करनी है। रोजाना रात को सोते समय एक बार इसकी मालिश करनी। आपने एक महीना कर लिया तो आपका जो शरीर है शुगर से एकदम शुगर आपके शरीर से दूर हट जाएगी, नॉर्मल हो जाएगा। हाँ, जो व्यर्थ का जो मीठा है ना, इसे दूर रहिए। और अपान वायु मुद्रा, पहली उंगली अंगूठे के जड़ में और अनामिका और मध्यमा पर ये अंगूठा, इसी अपान वायु मुद्रा है। ये मृत संजीवनी मुद्रा है। लगातार एक महीना 48 मिनट रोज कर दीजिए सुबह सुबह ब्रह्म मुहूर्त में, और इस मुद्रा में मृत्युंजय मंत्र का 48 मिनट जाप कर लीजिएगा, शुगर नॉर्मल हो जाएगी, दवा काम करेगी और डायबिटीज से पीछा छूट जाएगा। नमो नारायण। बात करते हैं कर्क राशि। दूसरे भाव में चंद्रदेव और दूसरे भाव में चंद्रदेव शुक्रदेव और केतुदेव के नक्षत्र में संचरण काम बनेंगे, आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, लेन देन के मसले ठीक रहेंगे, प्रशासनिक और राजनीतिक वर्चस्व बढ़ेगा, मेहनत प्रयास के बावजूद धन की प्राप्ति होगी। लेकिन आज पारिवारिक संबंधों में मधुरता बनाए रखना बहुत जरूरी है, खान पान के प्रति सचेत रहना बहुत जरूरी। कामकाज, व्यवसाय, महत्वपूर्ण फैसला अपनों के साथ मिलकर लीजिए। यदि आप नए जॉब के लिए प्रयत्नशील है तो अपनों की सलाह बहुत जरूरी, बिना अपनों की सलाह लिए नौकरी में परिवर्तन नहीं करें। लेकिन शिक्षा के दृष्टिकोण से मैं ठीक है। क्या करें, वाहन आदि प्रयोग में सावधानी बरतें। क्या ना करें, घर बैठा ही मानसिक तनाव मोल ना ले। शुभ अंक एक, शुभ रंग भूरा, भाग्य आपके पक्ष में 60% लाभ का संकेत है कर्क राशि वालों। श्रद्धानुसार चावल का दान गरीब को देना उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं सिंह राशि। लगन भाव में चंद्रदेव, लगन भाव में चंद्रदेव केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्र में संचय करें, ग्रह गोचर शुभ है। आपका जनसंपर्क बढ़ेगा, बड़े लोगों से मित्रता होगी, सामाजिक कार्य पूरे होंगे, कारोबार के क्षेत्र में नवीन अनुबंध लाभ प्रसिद्ध होंगे, धन लाभ होगा, माता पिता का आशीर्वाद मिलेगा, पढ़ाई में एकाग्रता और अध्ययन में लगाव और नौकरी और व्यवसाय में उत्तम अवसर आज मिलेंगे। क्या करें, व्यवहारिक रूप से अपनों की मदद करिए ना, क्या ना करें, मित्रों के साथ दगा ना करें। शुभ अंक दो, शुभ रंग सफेद, भाग्य आपके पक्ष में 60% लाभ का संकेत है सिंह राशि वालों। श्रद्धानुसार गेहूं या गेहूं का आटा गरीब को दान में देना आज आपके लिए उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं कन्या राशि। बारहवें भाव में चंद्रदेव, बारहवें भाव में चंद्रदेव केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्र में संचरण, सितार दल प्रतिकूलता, परेशानी और कष्ट का संकेत है। गैर कानूनी कार्य से बचना चाहिए। जिस तरह के घरे योगायोग है, वाहन को सावधानी से चलाना है आज, दुर्घटना की संभावना और चोट लग सकती है, चोट धन की भी हो सकती है, चोट दिल की भी हो सकती है और चोट गाड़ी से भी हो सकती है। विवादित सौदों में पूंजी निवेश नहीं करें, नौकरी में परिवर्तन नहीं करें, व्यवसाय विस्तार से बचे और अपने क्रोध पर काबू रखें। जल्दबाजी में कोई निर्णय नहीं ले। युवा और विद्यार्थियों के लिए जिसे कि घर योगायोग है, बहुत जरूरी है सावधानी बरतना, अन्यथा परेशानी हो जाए। क्या करें, पारिवारिक लोगों को अपने साथ रखें, पारिवारिक समन्वय रखें और पारिवारिक साथ मिलकर काम करें। क्या ना करें, स्थान परिवर्तन ना करें। शुभ अंक नौ, शुभ रंग सफेद, भाग्य आपके पक्ष में केवल केवल 35% लाभ का संकेत दे रहे कन्या राशि वालों। हरी वस्तुओं का दान गरीब को देना उत्तम रहेगा। नमन और बात करते हैं तुला राशि। ग्यारहवें भाव में चंद्रदेव, ग्यारहवें भाव में चंद्रदेव केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्र में संचरण करें, ग्रह गोचर अनुकूल है, व्यवसायिक परिस्थिति अनुकूल होगी, धन लाभ के अवसर मिलेंगे, प्रशासनिक क्षेत्र में कार्यरत लोगों के लिए आज का दिन बड़ा शुभ रहेगा और राजनीतिक वर्चस्व बढ़ेगा। मन में प्रसन्नता उत्साह बना रहेगा। शिक्षा और करियर क्षेत्र में परिश्रम का पूर्ण फल मिलेगा। वे लोग जो मार्केटिंग में है, एचआर में है, उन्हें अच्छी सफलता मिलेगी। कार्यों की समय की पाबंदी का पूर्ण लाभ भी मिलेगा। क्या करें? अपनी वार्ता को गुप्त रखें। क्या ना करें? किसी कार्य में दखलंदाजी न करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग भूरा, भाग्य आपकी पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत तुला राशि वालों। शिव गायत्री का जाप करने से दिन अच्छा बीतेगा। नमन और बात करते वृश्चिक राशि, दसम भाव में चंद्रदेव, दसम भाव में चंद्रदेव केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्रों में संचरण करें, समय उत्तम है। कारोबार के क्षेत्र में, नौकरी के क्षेत्र में, राजनीति के क्षेत्र में आपका रुतबा बढ़ेगा। रुके हुए सरकारी कार्य बनेंगे, उच्च अधिकारियों का सहयोग मिलेगा, भूमि वाहन के कार्य में लाभ मिलेगा, मान सम्मान और अधिकार बढ़ेगा। राजनीतिक क्षेत्र, सरकारी क्षेत्र, गैर सरकारी क्षेत्र, उच्च पदों पर जो विराजमान है, आपके मान सम्मान में वृद्धि होगी। आपके द्वारा लिए गए निर्णयों की सराहना होगी। शिक्षा के क्षेत्र में प्रयासों के बाद सफलता के उत्तम अवसर मिले। क्या करें? सामाजिक व्यवस्था में सहयोग करें। क्या ना करें? किसी के साथ दगा ना करें। शुभ अंक एक, शुभ रंग लाल, भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत है वृश्चिक राशि वालों। त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनात् मृत्युर्मोक्षमामृतात्। मृत्युंजय मंत्र का जाप करना आपके लिए अति उत्तम रहेगा। नवमण बात करते हैं धनुराशि, नौवें भाव में चंद्रदेव, नौवें भाव में चंद्रदेव केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्र में संचय करें। गोचर इस बात का संकेत आर्थिक परिस्थितियां ठीक रहेगी, लेन देन के मसले ठीक रहेंगे, धर्म कर्म में रुचि बढ़ेगी, धार्मिक यात्राओं का योग और अध्यात्म रुझान ठीक रहेगा। हाँ, कामकाज कारोबार नौकरी में सफलता के लिए भाग दौड़ है, परिश्रम है, संघर्ष है, लेकिन लाभ मिलेगा। लेकिन वाणी पर संयम रखना होगा। स्वजनों के साथ दगा नहीं करें, अपनों को साथ लेकर चले और अपनों को साथ लेकर कोई निर्णय लेंगे तो अच्छा रहेगा। पारिवारिक सदस्य की सलाह को मानना बहुत जरूरी है। व्यर्थ के भय भ्रम भ्रांतियों से बचकर रहना चाहिए। क्या करें? भाई बंधुओं की मदद करें। क्या ना करें? अत्यधिक कार्यभार अपने ऊपर नहीं ले। ताते पाव पसारी जाते लंबी सौ। शुभ अंक तीन, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपकी पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत है। धनराशि वालों, श्रद्धानुसार चने की दाल गरीब को देना उत्तम उपाय है, न मना है। फिर दर्शकों मित्रों साथियों, बहुत से माता पिताओं ने मुझे सवाल किया कि हमारी संतान को शिक्षा में अवरोध बहुत आता है, बच्चा पूरी लगन और मेहनत से काम कर रहा है तब भी पूर्ण फल प्राप्त नहीं हो रहा है, या फिर पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है। ये उपाय बड़ा अच्छा रहेगा। किसी भी माँ के शुक्ल पक्ष के प्रथम गुरुवार के दिन ये उपाय करें। नित्य क्रम में स्नान और केले के वृक्ष का सरदार और पंचप्रचार पूजन करें, धूप दीप नैवेद्य पुष्प अक्षत अर्पित करें। वहीं बैठकर हल्दी और केसर और कुमकुम से गंगा जल मिलाकर शाही बना ले। तीन इंच बाई तीन इंच का पीला कागज ले और उसको अनार के कलम से ओम ऐं ह्रीम क्लीम वाग्वादिनी विद्या देई इस मंत्र को लिखे। तत्पश्चात पानी वाले नारियल इस नीचे नीचे इस कागज को रख दे। पुनः माँ सरस्वती का ध्यान करें, एक माला ओम ऐं सरस्वती नमः इस मंत्र की जाप।
उस कागज को नारियल से नीचे निकाल करके धूप दीप दिखाए, माँ सरस्वती का ध्यान करें, किसी भी सुंदर चांदी के ताबीज में डालकर संतान के गले में डाल दीजिएगा। और हर रोज ओम ऐं सरस्वती नमः इस मंत्र का 21 बार जाप जरूर करें। अद्भुत है, खाली नहीं जाएगा। नमो नारायण। कुछ लोगों ने कहा कि भूमि किस प्रकार की खरीदनी चाहिए, आयताकार, वर्गाकार। घर सुख समृद्धि का कारक है। यदि घर खरीदना है तो आयताकार और वर्गाकार होना चाहिए, उस घर में सुख और समृद्धि रहेगी। यदि वायव्य कोण, नेतृत्व कोण, ईशान कोण घटा हुआ हो तो घर नहीं खरीदे। इस प्रकार कोणों में वृद्धि आग्नेय और नेतृत्व कोण में नहीं होनी चाहिए। ईशान कोण में वृद्धि सुफलदायी, इस बात का ध्यान रखेगा। नमो नारायण। फिर बात करते हैं मकर राशि। आठवें भाव में चंद्रदेव और आठवें भाव में चंद्रदेव केतु देव और शुक्रदेव के नक्षत्र में संचरित सितारों की चाल प्रतिकूल है। कार्य में अनावश्यक रुकावट और परेशानी है। पारिवारिक सामंजस्य नहीं है। दूसरों के मामले में पड़े तो मोटा नुकसान होगा और व्यर्थ की परेशानी का संकेत और यात्रा में कष्ट है। जो उसमें होश खो देंगे तो मोटा नुकसान हो जाएगा। जल्दबाजी में लिया गया निवेश निर्णय या जल्दबाजी में किया गया निवेश नुकसान देगा। शत्रु षड्यंत्र का संकेत नजर आए, शत्रु आज आपको परेशान कर सकता है। कार्य में गोपनीयता बहुत जरूरी है। परेशानी है भाई, लापरवाही नहीं करें, डरा नहीं रहा हूं, प्रिवेंशन बेटर देन की ओर। क्या करें, कार्यक्षेत्र में सतर्क रहे। क्या ना करें, नवीन कार्य आरंभ ना करें। शुभ अंक पांच, शुभ रंग हरा। भाग्य आपके पक्ष में केवल चालीस परसेंट लाभ का संकेत है। मकर राशि वालों, गरीब लोगों को भोजन और वस्त्र का दान देना आज बड़ा शुभ रहेगा। नमन बात करते हैं कुंभ राशि। सप्तम भाव में चंद्रदेव, सप्तम भाव में चंद्रदेव केतु देव और शुक्रदेव के नक्षत्रों में संचरित ग्रह गोचर अनुकूल है। व्यवसाय में लाभ होगा, लेन देन के मसले ठीक रहेंगे। कैरियर कारोबार में उत्तम अवसर के साथ नए कारोबारी संबंध बनेंगे और वैवाहिक परेशानी से मुक्ति मिलेगी और जीवन साथी के साथ रिश्तों में प्रगाढ़ता आएगी। परिजनों से मेल मुलाकात प्रसन्नता बढ़ाएगी। नौकरी में सुधार होगा। मेहनत और परिश्रम का पूर्ण फल मिले और शिक्षा के क्षेत्र में उत्तम अवसर है। क्या करें, अपन अपनों के साथ समझौता करने का प्रयास करें। क्या ना करें, कार्य क्षेत्र में लापरवाही नहीं करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग सिल्टी। भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत है। कुंभ राशि वालों, श्रद्धानुसार देसी चने गाय को अपने हाथ से खिलाने से कष्ट और परेशानियां कम होगी। नमन। और बात करते हैं मीन राशि। छठे भाव में चंद्रदेव, छठे भाव में चंद्रदेव केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्रों में संचरण करें। ग्रह गोचर शुभ है। कारोबार संबंधी विशेष प्रस्ताव प्राप्त होंगे। रुकी हुई धन की प्राप्ति होगी। शुभ और मांगलिक कार्य संपन्न होंगे। मन में साहस और उत्साह बनेगा। प्रशासनिक क्षेत्र में सफलता मिलेगी। विद्यार्थियों और युवाओं को कैरियर और एजुकेशन के दृष्टिकोण से समय अच्छा रहेगा। क्या करें, पारिवारिक जीवन को अनुकूल बनाए। क्या ना करें, यात्रा में लापरवाही नहीं करें। शुभ अंक छह, शुभ रंग पर्पल। भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत है। मीन राशि वालों, आज पका हुआ पपीता किसी गरीब निर्धन महिला को दान में देने से दिन अच्छा बीतेगा। न मनाए। फिर दर्शकों मित्रों साथियों, ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल। नक्षत्र गणनाओं के आधार पर मेरा निजी आकलन। न भय न भ्रम न भ्रांति न विवाद न तर्क, शकन उपनयन का अधिकार आपका था, आपका है, आप ही का रहेगा। मानो न मानो ये आपकी मर्जी। हाँ, आकलन मेरा था, मेरे से कोई भूल होगी दोनों हाथ जोड़कर क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहे, आप स्वस्थ रहे, समृद्धिशील रहे। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। न मना रहे। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं।
हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। 30 सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है। लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।